हेलो गाइस वेल्कम बैक टो चनल मेरा नाम है चतन्या और टोड़ा एम पूरिंट एक्स्प्लेंट यमी और एम्टेक टाम टेबल ओके इस इसमें थोड़ा बहुत जाथ एक्स्प्लेंट नहीं किया है अगर आपको डिटेल में एक्स्प्रेंशन चाहिए टाम टेबल के बार सो लेट्स मूद ओवर्स सो दिस इस टेबल एंड आपने हाथ में हो कुछ भी नहीं है और वीडियो बहुत जादे लेट आपके लिए क्योंकि में पाइथन में बिजी हो गया था ओके सो उसकी डेट को निकल चुके है अगर आपने ये फॉर्म पील करके या फिर अप्लिकेशन रिश्रिश्माँ पील कर दिया है दोक्मेंट भी वेरिफिकेशन के लिए टाल दिया है तो फिर आप उसके आगे बढ़ेंगे ओके तो आपके लिए वीडियो है और नेक्स इंग आपको वह फॉर्स वीडियो में पता चलेगा जो कि मेरे फॉर्स वीडियो में डाल के रखा है जिसमें में इन डिटेल इफॉर्मेशन दी यह यह और और एम्टेक का रेश्रेशन फॉर्म कैसे फिल करते हो कि मैंने आपको उसमें यह भी बताया था कि टैमटेबल भी बताया था लेकिन अब चेंज भी हो चुके है तो फिर मैं और एक टैमटेबल के लिए वीडियो लेक आया ओके तो डिस्पलेशनल मेरेट लिस्ट याट इ बता थेंगे फिर आपको री अप्लोड करने पाड़ेंगे अपने दॉक्पिमेंट्स ओके तो दिस इस वाट अप टो थी एंड फॉर्थ अब जाने वारी ओके तो सब्मिशन उग्रेशन ग्रेशन से से इफ एंड फोर जाने वारी और एंड देन डिस्पले ओफ मेरेट ल आपको अपने डॉक्मेंट वेरिफिकेशन करना पाड़े को अज की तारिक तक नाइन से डिसेंबर तक उसके बाद में डिस्पले ओफ प्रोइदा मेरेट लगने वाली थी ओके लगने वाली है सब्सक्राइब करेंगे और चार तारिक अपको वह जो गलती है वह सुदार कर आपको फिर से आपके डोकुमेंट्स रिअपलोट करने पड़ेंगे ओके इसके बाद आपकी और एक मिर्ट लगने वाली ओके इस्पले ओफ मेरेट लिए यह है छे जाने वारी को okay so after that let's go to the next slide now this is for the Capron first okay यह Capron first के लिए अब देखते है डिस्प्ले ऑफ प्रोशनल काटेगरी वाइस सीट मैट्रिक्स okay अब आपको मतलब 6 जाने वारी को उसके बात में only submission and confirmation of caption 1 okay मतलब कि आपको अपनी जो कॉलेज की नेम से डालने पड़ेंगे वह उसकी टेटिस 729 जाने वारी तक आपको 729 जाने वारी तक अपनी जो कॉलेज की नेम से डालने पड़ेंगे बात में original allotment मतलब आपको जो polish मिलेगा वह आपको just allot हो जाएगा वह आपको देखेगा 13th जाने वारी को अगर नहीं करोगे तो फिर आप freeze करना यह तो फिर float करना ओके तो freeze करने के बाद आपको वह seat मिल जाएगे अगर आप फ्लोट करोगे तो फिर उसके उपर की जो college से आपको मिल सकते हो के मतलब आपनी जब preference वायस डाले होगे ओके मुझे यह college चाहिए तो फिर आप सबसे पहले नमर पर वह डाले होंगे या फिर फिर नमर पर डालोगे ओके अगर आपको फिर नमर का उसकी देट क्या है 14th to 16th of january तक आप प्रिस कर सकते हो and then the next thing is reported to the allotted institute and confirmation of the admission okay means what आपको अपने college में जाके आपको confirmation देनी के हमें यह seat चाहिए और हमें इस college का admission लीनी हो okay and the date of that the thing is 14th to 16th of january okay so this is what if you want the seat of that college then you can go and accept the seat and you have to pay some money to that college okay or to that website whatever the thing is you have to do with the time okay so this is what the cap round first okay आपको समझ में आ गया होगा मुझे सा लगता है so चलते हैं अब next cap round 2 की तरफ so now this is for the cap round 2 अगर किसी ने freeze या फिर मतलब freeze नहीं अगर किसी फ्लोट किया है तो फिर आपके लिए यह है okay so let's see display of the provisional vacancy okay अगर फर्स्स राउंड में जो आप खेलेते ओके अगर उसमें कुछ vacancy रहती है तो फिर आपको यह cap round 2 उसकी साब से खेल चकते है okay so आपको इसा लगता है कि आपको जो एक इंट है और कितने नहीं तो उसके बात क्या है online submission and confirmation of caption to form मतलब कि क्या आपको फिर्ट से जो कॉलोजिस है आपको वह confirmation देना भूगा कि और submit करना पढ़ेगा अपने जो कॉलोजिस से कि हम यह कोलेज से लेक कर रहे हैं और हमें इस कॉलेजिस में से कौन सा तो भी एक कॉलेज चाहिए और दिस इस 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 फिल अप्टो 18-20 जाने वारी इन दुनों के भीच में आपको वह form submit करना होगा और confirmation देनी पाड़ेगे हमें मतलब यही कॉलेज में से कौन सा तो भी एक कॉलेज चाहिए और अपको अपनी सीट है आपको अपना कॉलेज हो मिल जाएगा अपना जाएगा कि आपको कॉन सा कॉलेज मिला और कॉन सा नहीं and the next thing is accepting to the opposite ओके मतलब कि आपको आपना जो उपना कॉलेज वह accept करना पाड़ेगा कि इज़ुआर आपको फ्रेज करना पड़ेगा या फिर कैंसल करना पड़ेगा आपके admission आप यह फिर फ्लोट नहीं reporting to the allotted institute and confirmation admission okay and this is the same thing which is in the capron first okay आपको अपने college में जाके आपको रिपोट हरना पड़ेगा कि हमने एक seat असिप कर दी है okay and हम आपके college में admission लेने वाले okay so and date is from 23rd to 25th of january okay अब इन दिनों के बीच में आपको अपना admission कराना पड़ेगा okay I hope you understand all of the things and if you have any query okay regarding to this time table okay then message me or comment me in the comment section box okay I will definitely give you the answer okay so let's see in the next video bye